बॉलीवुड में ऐसी कई अदाकाराएं हैं जो कि अपने डांस के लिए जानी जाती हैं। वहीं अगर बात करें इन अदाकाराओं की खूबसूरती के साथ साथ ये अदाकाराएं अपनी डांस के लिए इतना मशहूर हो चुकी हैं कि हर कोई इनके डांस का दीवाना हो चुका है। अगर बात करें कैटरीना कैफ की तो कैटरीना कैफ अपने बेली डांस के लिए जानी जाती हैं। वहीं अगर बात करें नोरा फतेही की तो नोरा फतेही दिलबर दिलबर सॉन्ग और साकी साकी के लिए काफ़ी फेमस हो चुकी हैं। आज के समय में फैंस इन दोनों के डांस को काफ़ी पसंद करते हैं। इनके अलावा माधुरी दीक्षित तो है ही हैं डांसिंग क्वीन। जी हाँ, डांसिंग क्वीन माधुरी दीक्षित का हर कोई दीवाना है। लेकिन अगर बात करें हरियाणा की मशहूर डांसर sapna choudhary की तो sapna choudhary की फैन फॉलोइंग भी कम नहीं है। बॉलीवुड हो या फिर और कुछ कोई दूसरा क्षेत्र, हर क्षेत्र में sapna choudhary के डांस का जज्बा माना जाता है। हरियाणा की ये मशहूर डांसर डांस के क्षेत्र में अपना लोहा मनवा चुकी हैं। वहीं एक अलग डिफरेंट तरीका का डांस यानी कि हरियाणवी डांस करने वाली sapna choudhary अपनी डांस के लिए इतनी जानी जाती हैं कि घर घर में उन्हें हर कोई जानता है। जानकारी के लिए बता दें कि हाल ही में sapna choudhary ने ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर को अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया है। और ऐसे में आज हम आपको बताने वाले हैं sapna choudhary से जुड़ी एक बड़ी बात, जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। जी हाँ, आज की रिपोर्ट में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिरकार sapna choudhary हमेशा सूट में ही डांस क्यों करती हैं और इसका जवाब खुद sapna choudhary ने दिया था। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि sapna choudhary कहाँ एक सिंपल सी लड़की थी और सिंपल से सलवार-सूट में डांस करती नजर आती थी सभी के सामने, और आज sapna choudhary बन चुकी हैं ब्यूटीफुल क्वीन। जी हाँ, जहां एक ओर उनका बोल्ड अवतार देखने को मिल रहा है तो वहीं दूसरी ओर sapna choudhary पहले थी एक ट्रेडिशनल, जी हाँ, ट्रेडिशनल ड्रेस पहनने वाली sapna choudhary आज बोल्ड ड्रेस में नजर आती हैं। जहां एक ओर sapna choudhary सूट सलवार में डांस करती हैं तो वहीं दूसरी ओर वो मिनी स्कर्ट और गाउन में भी डांस कर चुकी हैं। उनकी परफॉर्मेंस वाकई में देखने वाली होती है। जी हाँ, जब से बिग बॉस से sapna choudhary बाहर आई हैं तब से sapna choudhary के अदाओं के जलवे कुछ अलग ही देखने को मिल रहे हैं। और आज हम आपको बताने वाले हैं sapna choudhary के इस राज के बारे में कि आखिरकार वो सूट सलवार पहनकर ही लोगों के सामने डांस क्यों करती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले करना होगा आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। Hello friends, welcome to our channel next9news और मैं हूं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर।
सो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि आखिरकार sapna choudhary सूट सलवार पहनकर ही डांस क्यों करती हैं, इसका खुलासा sapna choudhary ने खुद अपने एक इंटरव्यू में किया था। जानकारी के लिए बता दें कि sapna choudhary सूट सलवार इसलिए पहनती हैं क्योंकि जब वो डांस करने जाती हैं तब उनके सामने कई सारी फैमिलीज बैठी होती हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि फैमिलीज में सभी एज के लोग होते हैं और ऐसे में sapna choudhary ने बहुत ही अच्छा जवाब दिया कि मेरे सामने उस समय फैमिलीज बैठी होती हैं और ऐसे में अगर मैं उनके सामने हरियाणवी डांस को बोल्ड ड्रेस में पहन के करूंगी तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए वो हमेशा ही सलवार-सूट पहनकर डांस करती हैं। इतना ही नहीं, सलवार-सूट में डांस करते वक्त sapna choudhary को काफ़ी कंफर्टेबल फील होता है, इसलिए वो मनचाहा जैसा भी डांस कर सकती हैं, बजाय उसके कि बोल्ड ड्रेस में वो ऐसा डांस नहीं कर सकती हैं। sapna choudhary के इस जवाब से सभी फैंस काफ़ी खुश हो गए और भाई हो भी क्यों ना, आखिरकार sapna choudhary है ही इतनी फेमस। तेरी आंखों का जो काजल से फेमस हो चुकी sapna choudhary आज सभी के ऊपर अपनी अदाओं का जलवा चलाती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे में वाकई में sapna choudhary के ये जलवे अभी तक ऐसे बिखेरे जा रहे हैं, जहां एक और उनका स्टाइल काफ़ी डिफरेंट होता जा रहा है। जहां पर sapna choudhary इतनी सिंपल दिखती थी तो आज sapna choudhary के हाईलाइट हेयर भी काफ़ी सुर्खियों में बने रहते हैं। चाहे वो कुछ भी पहनती हो, उन पर हर कुछ अच्छा लगता है। अपने गानों पर मशहूर और ठुमके लगाने वाली sapna choudhary ने सभी को अपने डांस का दीवाना बना दिया है। वहीं दूसरी ओर sapna choudhary बॉलीवुड में भी डेब्यू कर चुकी हैं। ऐसे में वाकई में मानना होगा कि sapna choudhary ने अपने डांस के दम पर अपना लोहा मनवा लिया है और आज उनको हर घर में हर कोई जानता है। ये डांसिंग क्वीन हरियाणा की है और बॉलीवुड में भी अपनी छाप छोड़ती नजर आ रही है। वाकई में sapna choudhary को मानना पड़ेगा कि वो इतनी आगे पहुंच गई हैं और आगे चल के सक्सेस उनके रास्ते में हमेशा ही मिलती रहेगी। फिलहाल के लिए इतना ही, अगली बार हम फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।